ता हैं राक्षस कंब और उसकी राक्षसी सेना ने भगवान शिव की गहरी तपस्या की और कई पून्य प्राप्त के, अंथ में भगवान ने राक्षस कंब को दर्शन दिये और मन्चाहफल मांगने को कहा, राक्षस ने बलवान यशस्वी होने का आशीरवाद मांगख भग दतात्रेय ने मुस्कुरा कर देवराज इंद्र से कहा, हे इंद्र, तुम कुछ भी करके राक्षस कंभ को मेरे पास भेज दो, उसके बाद तुम्हारी समस्या का अंधनिश्चित है। तुम ही जाओ और माता लक्ष्मी को सही सलामत लाओ, इंद्र ने कहा कंभ को भगवान शिव का आशिरवाद प्राप्त है, देवता उसे नहीं हरा सकते तब भगवान ने कहा, राक्षस कंभ ने भावनाओं में बहकर परिस्त्री का स्पर्श किया है और उनकी इच्छा इस्त्री पर बुरी नजर रखने वाला कितना ही बड़ा पंडित क्यूं ना हो वो पाप का भागी होता है, और उन जैसों का साथ देने वाले भी उतना ही भूगते हैं, अब बुराई की सीमा ने सभी बंधन तोड़ दिये हैं और इसकल यूग का अंधन नजदीक है, इसल अहले उसने कितने ही पून्यकिय हो वो उसी वत पाप में बदल जाते हैं, स्त्री को देवी का स्थान ऐसे ही नहीं दिया गया है, श्ररिष्टी कि स्रजन में नारी का मूलिय योगदान है, यह आपको क्या सीख देती हैं, क्या आप इस लड़ाई में लड़कियों के साथ ह यह आप क्या सोचते हैं इस विशे में?